आपका पहला सवाल है, भारत में सबसे ज्यादा किस फसल की खेती होती है? आपका ऑप्शन है ए गेहूं, बी चावल, सी चाय, डी नारियल। आपका सही जवाब होगा बी चावल का। आपका दूसरा सवाल है, किस जानवर का सिर काटने पर भी जिंदा रहता है? आपका ऑप्शन है ए कछुआ, बी घोड़ा, सी चींटी, डी कॉकरोच। आपका सही जवाब होगा डी कॉकरोच को। आपका तीसरा सवाल है, बिजली बल्ब का आविष्कार किस देश में हुआ था? आपका ऑप्शन है A America, B Bharat, C Japan, D रूस। आपका सही जवाब होगा ए अमेरिका में। आपका चौथा सवाल है, हवा महल भारत के किस शहर में स्थित है? आपका ऑप्शन है A Agra, B Jaipur, C Delhi, D Lucknow. आपका सही जवाब होगा बी जयपुर में। आपका पांचवा सवाल है, किस जीव की आंखें नहीं होती हैं? आपका ऑप्शन है ए मछली, बी ऊंट, सी केचुआ, डी हाथी। आपका सही जवाब होगा सी केचुआ का। आपका छठा सवाल है, भारत के किस शहर में जंतर मंतर स्थित है? आपका ऑप्शन है A Delhi, B Kolkata, C Mumbai, D Jaipur. आपका सही जवाब होगा ए दिल्ली में। आपका सातवां सवाल है, शरीर के किस अंग में रक्त पाया जाता है? आपका ऑप्शन है ए किडनी में, बी कॉर्निया में, सी यकृत में, डी फेफड़ा में। आपका सही जवाब होगा बी कॉर्निया में। आपका आठवां सवाल है, विश्व में गेहूं उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है? आपका ऑप्शन है ए पहला, बी दूसरा, सी तीसरा, डी चौथा। आपका सही जवाब होगा बी दूसरा स्थान। आपका नौवां सवाल है, पढ़ने वाले पेपर को किस पेड़ से बनाया जाता है? आपका ऑप्शन है ए बांस के पेड़ से, बी आम के पेड़ से, सी जामुन के पेड़ से, डी कटहल के पेड़ से।
आपका सही जवाब होगा ए बांस के पेड़ से। आपका दसवां सवाल है, ताजमहल को बनाने में कितना समय लगा था? आपका ऑप्शन है ए 25 वर्ष, बी 28 वर्ष, सी 22 वर्ष, डी 15 वर्ष। आपका सही जवाब होगा सी 22 वर्ष। आपका ग्यारहवां सवाल है, काजू का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? आपका ऑप्शन है ए दिल्ली में, बी केरल में, सी तमिलनाडु में, डी महाराष्ट्र में। आपका सही जवाब होगा बी केरल में। आपका बारहवां सवाल है, भारत का सबसे बड़ा मूंगफली उत्पादक राज्य कौन सा है? आपका ऑप्शन है A Maharashtra, B Gujarat, C Rajasthan, D Uttar Pradesh. आपका सही जवाब होगा बी गुजरात में। आपका तेरहवां सवाल है, भारत में किस फल का उत्पादन सर्वाधिक होता है? आपका ऑप्शन है ए केला, बी आम, सी अंगूर, डी अनार। आपका सही जवाब होगा ए केला का। आपका चौदहवां सवाल है, भारत में सबसे ज्यादा गांव किस राज्य में है? आपका ऑप्शन है ए उत्तर प्रदेश में, बी महाराष्ट्र में, सी गुजरात में, डी राजस्थान में। आपका सही जवाब होगा ए उत्तर प्रदेश में। आपका पंद्रहवां सवाल है, काली मिट्टी सबसे अधिक किस राज्य में पाई जाती है? आपका ऑप्शन है ए पंजाब में, बी महाराष्ट्र में, सी केरल में, डी राजस्थान में। आपका सही जवाब होगा बी महाराष्ट्र में। आपका सोलहवां सवाल है, भारत में नोटबंदी कब हुई थी? आपका ऑप्शन है ए 2016 में, बी 2018 में, सी 2015 में, डी 2014 में। आपका सही जवाब होगा ए 2016 में।